जैसा कि हम सभी कई बार बात कर चुके हैं कि मन, प्राण और शरीर हमारे वो उपकरण हैं, वस्तुतः वो उपकरण हैं जो शुद्धता और प्रशिक्षण के द्वारा ईश्वर के सच्चे यंत्र बन सकते हैं। और जिसलिए हम इस धरती पर आए हैं, हमने ये पार्थिव जीवन पाया है, उस लक्ष्य के प्रति हमें सजग रहते हुए सहायक बन सकते हैं कि हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति करें। पर इसके लिए बहुत जरूरी है कि इन उपकरणों का सही प्रशिक्षण हो। सबसे पहले हम मन को लेते हैं। मन को स्थिर करना बहुत जरूरी है, उसे नीरवता का स्वाद चखाना बहुत जरूरी है। स्थिर और नीरव मन जब रहता है, निश्चलता के साथ जब वो अपना काम करता है, हमारे जीवन की प्रगति में उसकी जो भूमिका है उसे निभाता है, तो सफलता हमको बड़ी आसानी से मिलती है। तो मन की स्थिरता कैसे हमें कठिन से कठिन स्थिति से बाहर निकाल लेती है, इसका उदाहरण आज की कहानी है। और ये कहानी सिर्फ भौतिक स्तर पर नहीं है, वो तो एक प्रतीक है, लेकिन जब हम योग पथ पर जाते हैं तो अवश्यंभावी है, निश्चित रूप से रास्ता हमारा कठिनाइयों से भरा आता है, पर हमें याद रखना है कि वो कठिनाइयां हमारी परीक्षा हैं, चुनौती हैं और उससे बढ़कर प्रगति की सीढ़ियां हैं, एक सुअवसर है। तो मन की स्थिरता पर यह कहानी है कि एक बढ़ई था। बढ़ई का मतलब है कारपेंटर, अगर किसी को ना ध्यान आए तो। तो एक बढ़ई था जो रास्ते में जा रहा था, कहीं से काम करके कई दिनों के बाद घर आ रहा था। उसके पास अच्छी खासी संपत्ति थी, पूरे पैसे इकट्ठे एक पोटली में रख के वो जा रहा था पैदल पैदल। रास्ता थोड़ा लंबा था, कहीं पर निर्जन रास्ता आ गया और वो चल रहा था अपनी धुन में। अचानक उसके सामने एक लुटेरा आ जाता है। उस लुटेरे के हाथ में बंदूक होती है। उस बंदूक के बल पर वो इसे डराता और कहता, जो कुछ है मुझे दे दो वरना मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। ये उसे देखता है और चुपचाप अपने हाथ की पोटली उसे पकड़ा देता है, क्योंकि वो ध्यान से उसको देख रहा है। पर स्वभाव से बढ़ई जो था निर्भीक था, शांत और स्थिर मन स्थिति का वो मालिक था। वो चुपचाप देख रहा है। उसके हिसाब से उस लुटेरे में कोई खास बात नहीं थी, उसकी शक्ति का एकमात्र सबूत उसके हाथ की वो बंदूक थी। ये खुद काफी अच्छी मांसपेशियों वाला, पुष्ट शरीर वाला, स्वस्थ व्यक्ति था। तो जिसका मन भी शांत और स्थिर हो और शरीर भी स्वस्थ हो, मांसपेशियां उसकी मजबूत थी, तो वो देख रहा था कि मैं क्या कर सकता हूँ, ये मेरा क्या बिगाड़ता अगर इसके हाथ में ये बंदूक नहीं होती। उसने चुपचाप पोटली उसे दे दी और कहा भाई ये ले जाओ, लेकिन एक काम कर दो मेरा, तुम ऐसा करो कि अपनी बंदूक से मेरी जो मैंने टोपी पहन रखी है उस उसे छेद कर दो। उसने कहा क्यों, तुम जाओ, मुझे पोटली मिल गई, एक तो मैं तुम्हारी जान बख्श रहा हूँ। उसने कहा नहीं, मेरी पत्नी को वरना विश्वास नहीं होगा, वो सोचेगी कि मैंने पैसे कहीं उड़ा दिए हैं, जुआ खेला है या दारू पी है, तो कम से कम उसको पता चलेगा कि किसी ने मुझे लूटा है। तो वो हंस दिया और उसने बंदूक से एक गोली चलाई और उसकी टोपी को छेद करके उड़ा दिया। इसने लपक के वो टोपी उठा ली, आगे बढ़ गया। लुटेरा दूसरी तरफ जा रहा था, अचानक इसके दिमाग में इसने कहा रुको रुको, एक काम और कर दो, मेरे इस कंबल में दो तीन गोलियां चला दो, इसमें भी छेद होना चाहिए, नहीं तो वो मुझे बड़ा कायर समझेगी, वो सोचेगी मैंने कुछ किया ही नहीं। तो उसने धड़ाधड़ गुस्से में आके, मजाक भी आ रहा था, उसको हंसी भी आ रही थी कैसा पागल है, उसने काफी गोलियां चला दी और उसके कंबल में कई छेद हो गए। उसने कहा धन्यवाद, पर सुनो जरा, ये कंबल तो अलग हो गया, अभी तो बाहर बाहर से ही वार हुआ है लग रहा है, मेरे अंदर जो मैंने कुर्ता पहना है इस पे भी चला दो। उसने कुर्ता निकाल के और सामने फैला दिया। उसने दो चार गोलियां सोचा चलाएं, लेकिन उसके तो बंदूक में गोलियां ही नहीं थी। उसने कहा अब जा, मेरा टाइम मत वेस्ट कर, सारी गोलियां भी मेरी खत्म हो गई, भाग यहाँ से। और बस बढ़ई ने उसको जाके दबोच लिया और कहा अब तू क्या करेगा मेरा, मैं जानता हूँ तेरी ताकत ये बंदूक थी, यही तो मैं चाहता था कि तेरी गोलियां मैं खत्म कर दूं, इसके बाद तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और उसने उसे पकड़ा तो जमीन पे पटका और जोर से कई बार मारपीट की और वो घबरा गया, हाथ जोड़ने लगा। उसने कहा मेरी पोटली दे, और भागता था। वो चला गया, बढ़ई को अपनी पोटली मिल गई। लेकिन क्या ऐसा संभव था अगर उसने शांत स्थिर मन के साथ ये सारी योजना नहीं बनी? जब मुसीबत आती है तो हमारा मन कांप जाता है, हमारा शरीर थरथराने लगता है, भय हमारे प्राण को एकदम निश्चल कर देता है। इसीलिए माँ कहती है मन को शांत स्थिर बनाओ, उसे नीरवता का स्वाद चखाओ, तब देखो ये मन कैसे अपनी भूमिका निभाता है, कैसे वो सही दिशा में निर्णय लेता है, कैसे वो परिस्थितियों का सामना करना तुम्हें सिखा देता है। इसलिए मन की स्थिरता के लिए हम सब प्रयास करेंगे।
इसके बाद आता है कि मन हो चाहे प्राण हो, शरीर तो है ही साथ में। शरीर की अपनी चेतना तभी विकसित हो पाएगी जब मन प्राण सही ढंग से प्रशिक्षित होंगे, नहीं तो वो मनमानी करते हैं। मन का कोलाहल, प्राण की हठ, जिदें और मांगे शरीर को इतना ज्यादा सताती हैं, उस पर इतना अत्याचार करती हैं कि वो बेचारा एकदम निरीह हो जाता है और अंत में जब वो विद्रोह करता है तब तक वो बिल्कुल शक्तिहीन हो जाता है। लेकिन मन और प्राण अगर प्रशिक्षित हो तो उनके अंदर स्वाभाविक रूप से उदारता का गुण विकसित होता है। वो सबके प्रति प्रेम से भरे होते हैं, वो सब में अपनापन समझते हैं, वो सबको एक मानते हैं, उसी परम शक्ति से, ईश्वर से जुड़ा हुआ उसकी संतान के रूप में देखते हैं, वसुधैव कुटुंबकम की दृष्टि से देखते हैं। तो उदारता इतना गहरा, इतना सुंदर, इतना दिव्य गुण है कि अगर हम उसको विकसित कर लें तो चारों तरफ शांति, चारों तरफ प्रेम और चारों तरफ सुंदरता छा जाती है। तो मन और प्राण की सुंदरता को अगर सामने लाना है ताकि भौतिक जगत सुंदर हो, जिसके माध्यम से ईश्वर की अनुभूति हो, तो हमें इसे विकसित करना होगा, प्रशिक्षित करना होगा। कहते हैं एक राजा था, उसको किसी ने एक सुरमे की छोटी सी डिबिया लाके दी, कहा मैं आपको ये भेंट करता हूँ। राजा ने कहा क्या है? कहा महाराज इसमें सुरमा है। राजा ने कहा अच्छा, सुरमा इतना सा? उसने कहा लेकिन ये कोई मामूली सुरमा नहीं है, ये चमत्कारिक सुरमा है। इसको लगाने से किसी भी नेत्रहीन की आंखों में दृष्टि आ जाएगी और ये बड़ी मुश्किल से मिला है और इतना सा ही है, इससे दो आंखों में दृष्टि आ सकती है। राजा ने कहा अरे तब उसको बड़ा संभाल के रखना होगा। अब राजा सोच में पड़ गया कि इस सुरमे को किससे दे। राजा की खुद की आंखें तो ठीक थी। उसने याद करना शुरू किया, उसके राज्य में तो बहुत सारे नेत्रहीन थे, तो किसको दे किसे ना दे, वो इसी दुविधा में था। अचानक उसे याद आया कि उसका एक पुराना मंत्री जो कि बहुत अच्छा था, जिसके कार्य कौशल की कोई तुलना नहीं थी, उसने सिर्फ इसलिए काम से छुट्टी ले ली थी क्योंकि उसकी आंखें खराब हो गई थी, उसकी दोनों आंखों से दृष्टि चली गई थी। उसको लगा उसको अगर दे दूं, उसकी दृष्टि आ जाए तो मुझे फिर से उसकी सेवाएं मिलने लगेंगी, इतना अच्छा मंत्री मेरे पास आ जाएगा। राजा ने बहुत सोच विचार के उस मंत्री को बुलाया और फिर उसको कहा आपके लिए एक चीज है, आपको एक भेंट देना चाहता हूँ, और बताया कि ये सुरमा है जो बहुत विशेष है, आपकी दोनों आंखों में इससे दृष्टि आ जाएगी।
कृपया आप इसको लगा लीजिए, हम आपको पुनः अपने साथ देखना चाहते हैं। मंत्री ने देखा, उसने कहा ठीक है। राजा ने कहा देखिए इतना सही है, बहुत संभाल के प्रयोग करिएगा, जरा सा भी बर्बाद ना हो। उसने कहा बिल्कुल चिंता ना करें। और राजा के सामने ही उसने उस सुरमे से थोड़ा सा निकाल के अपनी एक आंख में लगा लिया और देखते ही देखते चमत्कारिक ढंग से उसकी आंखों में दृष्टि आ गई। अब वो सब कुछ देख सकता था। उसने कहा महाराज ये तो सचमुच मैं इसको देख सकता हूँ। राजा भी बड़ा खुश हुआ। अचानक उसने जो बचा हुआ चूरमा था वो लिया और उसे दूसरी आंख में लगाने की बजाय अपनी जीभ पे रख दिया। राजा सिर पकड़ के बैठ गए, ये आपने क्या किया, ये तो इतना सा ही था, इससे तो आपकी एक ही आंख ठीक होगी और लोग आपको काना कहेंगे। उसने कहा नहीं राजन, कोई मुझे काना नहीं कहेगा, मेरी दोनों आंखें ठीक होंगी। मैंने इसे अपनी जीभ पे रख के ये जान लिया है कि ये कैसे बना है और अब मैं इसका निर्माण खुद कर सकता हूँ, मैं खुद सुरमा बनाऊंगा ऐसा, और हमारे राज्य के बहुत कितने सारे नेत्रहीनों को मैं रोशनी दूंगा, उनकी आंखों में दृष्टि आ जाएगी। सोचिए कितनों का भला होगा। राजा एकदम इसकी ओर देखता रह गया, उठ के आया और उसे गले से लगा लिया, कहता हमारा कितना सौभाग्य है कि आप जैसा व्यक्ति हमें मिला है। जब हम थोड़े से अंदर जाकर रहते हैं, अपनी अंतरात्मा के साथ जुड़े रहते हैं, तो हमारा मन, हमारा प्राण कितना विशाल और कितना व्यापक हो जाता है। किस तरह से उन्होंने सबके बारे में सोचा। एक तो इसमें कौशल बढ़ने की बात है, ज्ञान की बात है, और दूसरी तरफ हर एक के प्रति प्रेम की बात है। सबसे मिल बांट कर लेना, रहना, मिलजुल कर जीवन बिताना, मिलजुल कर खुशियां पाना, ये एक बहुत बड़ा गुण है। उदारता दिव्यता का गुण है और इसको अपनाना हम सबको चाहिए। तो अगर हम अपने अंदर दिव्यता को बढ़ाना चाहते हैं तो इस उदारता के गुण को अच्छी तरह से अपने व्यक्तित्व में, अपने चरित्र के हर सत्ता के हर आयाम में, हर भाग में, हर पक्ष में इसको हमें समाप्त कहना चाहिए, स्थापित करना चाहिए, विकसित करना चाहिए और उसको बनाए रखना चाहिए। इसके बाद जो तीसरी कहानी मैं लेकर आई हूँ वो है हमारे अंदर मनुष्य को कहते हैं कि sriaurobindo ने स्पष्ट ही कहा है कि मनुष्य जो है आधे से ज्यादा आंशिक रूप से नहीं बल्कि अधिकांशतः अभी भी पार्श्विक प्राणी के ही रह गया है।
हमारे अंदर मन आ गया है, माइंड है, हम मनोमय सत्ता का प्रतिनिधित्व करते हैं, लेकिन अभी भी हम अधिकांशतः पशु हैं। बल्कि कई जगह वो कहते हैं कि कुछ मायनों में कुछ पशु भी हमसे बेहतर हैं, क्योंकि इस मानवीय सत्ता के रूप में जब हम बढ़े हैं, हमने विकास किया है, तो बहुत कुछ हमने खोया है, कुछ पाया भी है। तो उसको हम कैसे देखें, उसका हम कैसे अवलोकन करें, इसी पर निर्भर करती है हमारी प्रगति। तो कहते हैं कई चीजों में हम पशुओं से भी बदतर हैं। उदाहरण देते हैं कि जैसे शक्ति बल में हम शेर से, बाघ से कमजोर हैं, वो हमसे ज्यादा शक्तिशाली हैं। फुर्तीलेपन में हम बंदर से बहुत पीछे रह गए हैं। वफादारी में, कृतज्ञता के रूप को अपनाने के रूप में, प्रकट करने के रूप में, स्वामी भक्ति की दृष्टि से हम कुत्ते की बराबरी नहीं कर सकते। इस तरह से वो कई उदाहरण देते हैं। तो अपने अंदर पाशविकता को हम कैसे रूपांतरित करके उच्च स्तरीय, बल्कि जिसका sriaurobindo का शब्द है अति मानस, मानव के रूप में कदम कैसे बढ़ाएं, इसके लिए हमें जिन गुणों की आवश्यकता है वो है समता का भाव, संयम का भाव, सहनशीलता का भाव, और सबसे बढ़कर हमें जो कुछ मिला है पूर्ण कृतज्ञता के साथ उसके प्रति स्वीकृति, शिकायत नहीं करने की क्षमता को विकसित करना। ज्यादातर मनुष्य शिकायत बहुत करता है। माँ कहती है मनुष्य जो है वो शिकायत का पुतला है, उसकी शिकायतें ही खत्म नहीं होती। तो ऐसी एक छोटे से बच्चे की कहानी है। लेखक कहते हैं कि मैं शाम का समय था और अपने घर के पास में जो बगीचा है, पार्क है, उसमें टहल रहा था और मैंने देखा कुछ बच्चे रेलगाड़ी का खेल खेल रहे हैं। मैं रोज जाता था और रोज देखता था वो बच्चे खड़े होते हैं, एक इंजन बनता है, बाकी डब्बे बनते हैं और वो खेलते रहते हैं। एक बच्चा था जो रोज केवल गार्ड बनता था, वो केवल हरी झंडी दिखाता था तो ट्रेन रुकती थी, अरे आगे बढ़ती थी। जब वो रोकता था लाल झंडी दिखा के तो ट्रेन रुकती थी। बाकी बच्चे बारी बारी से कभी इंजन बनते थे, कभी डब्बे बनते थे। एक दिन वो चुप देख रहा था कि सारे चले गए, वो बच्चा चुपचाप एक जगह बैठा है। लेखक उसके पास जाता है, कहता है क्या बात है, तुम ऐसे क्यों बैठे हो? उसने कहा सब चले गए पर मेरे घर में तो अभी मेरा मन नहीं है जाने का, मेरी माँ मजदूरी करती है, पिता मेरे हैं नहीं, लौट के आएगी तब मैं उसके साथ घर जाऊंगा।
तो उन्होंने कहा अच्छा, पर एक बात बताओ, सारे बच्चे अपना रोल बदल बदल के खेलते हैं, तुम रोज गार्ड बनते हो, तुम्हारा मन नहीं करता कुछ और करने का, तुम क्यों ऐसे करते हो? उसने चुपचाप उनकी ओर देखा और फिर कहा, मैं कैसे और कुछ बन सकता हूँ? सारे बच्चे लाइन से एक के पीछे एक खड़े होते हैं, पीछे वाला बच्चा आगे वाले की शर्ट पकड़ता है। आप देखो ना, मैंने तो कोई शर्ट नहीं पहनी है, मेरे पास तो शर्ट है ही नहीं, तो मेरे पीछे कौन खड़ा होगा और मुझे कोई कैसे पकड़ेगा? पर इसका मतलब ये थोड़ी है कि मैं खेलूँगा ही नहीं, इसलिए मैं गार्ड ही बन जाता हूँ, कम से कम मैं खेल में भाग तो ले पाता हूँ, मैं अपने दोस्तों के साथ खेल के बहुत खुश होता हूँ। मैं खेलता और कुछ, लेकिन मेरे पास शर्ट नहीं है तो मैं क्या करूँ? इतनी बहादुरी से, स्वीकृति के साथ, संयम के साथ, सहनशीलता के साथ वो बच्चा बोल रहा था, पर लेखक ने देखा उसकी आँखों में एक नमी थी। ऐसा नहीं था कि उसको इस अभाव का कोई दुख नहीं था, पर बजाय विद्रोह के, बजाय लड़ाई करने के, बजाय शिकायत करने के, बजाय रोने के, अवसादग्रस्त होने के, वो बच्चा अपनी इस स्थिति को स्वीकार करके इसी में अपने को एडजस्ट कर रहा है। इस एक बात से अगर हम ये सीख सकते हैं कि जीवन जैसा भी है आगे बढ़ते रहना है, जीते जीने की ललक को खत्म नहीं करना है, तभी तो हम जीवन के उद्देश्य को खोज पाएँगे और तभी तो हम उसको पाने का प्रयास कर पाएँगे। तो कहानी भले छोटी सी है, छोटे से बच्चे का अनुभव है, लेकिन हमारे लिए संदेश देके जाती है। हमें इससे सीखना है। अक्सर होता है मनुष्यों में बहुत ईर्ष्या का भाव होता है, है ना? वो बच्चा ईर्ष्या कर सकता था कि औरों के पास इतना क्यों है, मेरे पास क्यों नहीं है। मनुष्य तो यही करता है, अपने न, पास न होने के दुख से ज्यादा उसे दूसरों के पास होने के लिए ईर्ष्या होती है। बहुत सुंदर लाइन कहीं देखी थी, मेरे सामने ही लिखी हुई है ये। इसमें कहते हैं कि चील की उड़ान देखकर चिड़िया कभी डिप्रेशन में नहीं आती। यहाँ वही तुलना हो रही है कि हम पशुओं से बहुत कुछ सीख सकते हैं जिसको हमने खो दिया है। चील की उड़ान देखकर चिड़िया डिप्रेशन में नहीं आती, केवल इंसान ही है जो ईर्ष्यावश राह से भटक जाता है, अपने लक्ष्य से दूर चला जाता है। जबकि हमें यह दृष्टिकोण अपनाना चाहिए, ना किसी से ईर्ष्या, ना किसी से होड़, मेरी अपनी है मंजिलें, मेरी अपनी दौड़। हर एक का अपना रास्ता है, हर एक का अपना पथ है, हर एक को अपने तरीके खोजने हैं, लेकिन सकारात्मक भाव से आगे चलना है। ये मान के चलना है कि जो कुछ है सब भगवान का है। अगर हम हर समय भगवान के साथ जी रहे हैं, भगवान के लिए जी रहे हैं और भगवान की प्रेरणा और कृपा से ही जी रहे हैं, तो हमारे लिए सब कुछ प्रसाद होगा।
अंतिम उसके साथ एक कहानी और है, अगर सुना चुकी हूँ तो पता नहीं, पर ये बहुत सुंदर भाव है कि एक सज्जन थे जो बैंक में काम करते थे। अचानक उन्होंने देखा एक बुजुर्ग बहुत देर से खड़े हैं, इधर उधर देख रहे हैं, किसी को खोज रहे हैं, लगा कोई सहायता चाहते हैं। तो उन्होंने कहा कि आप, मैं आपकी सहायता कर सकता हूँ? बुजुर्ग बोले, हाँ मैं एक मित्र का इंतजार कर रहा था, उसका अभी मैसेज आ गया वो नहीं आएगा, मेरा फॉर्म कोई भर देता, मेरे हाथ कांपते हैं तो देखो मैं भर नहीं पाता। मैं कहा लाइए मैं भर देता हूँ। उन्होंने उनका फॉर्म भर दिया, उनके पैसे निकलवाए, गिन के अच्छी तरह से उनके बैग में रखवाए, और फिर कहा अब तो बैंक बंद हो रहा है, अब निकलते हैं। दोनों बाहर आए तो उन्होंने कहा बेटा जब तुमने इतना कर दिया ना, ये बड़ा अजीब सा समय है, हो सके तो मेरे लिए कोई रिक्शा करवा दो। उसने कहा ठीक है। फिर कहा अच्छा रिक्शे की क्या जरूरत है, आपको कहाँ जाना है, चलिए मैं आपको छोड़ देता हूँ। उन्होंने कहा कि तुम्हारा रास्ता वही है, कोई बात नहीं, जहां भी मैं आपको छोड़ के घर जाऊंगा। उन्होंने उन्हें अपनी गाड़ी में बैठाया। जब उनके घर पहुंचे तो देखा उनकी पत्नी दरवाजे पे खड़ी थी, परेशान थी, व्याकुल थी। इनको साथ अपने पति को देख के उनके चेहरे पे और हवाइयां उड़ गई। उन्होंने कहा चिंता मत करो, चिंता मत करो, ये बहुत अच्छे हैं, इन्होंने मेरी सहायता की, मुझे यहाँ पहुंचाने आए हैं। फिर धीरे से कहा वो सोच रही है मुझे कुछ हो तो नहीं गया, क्योंकि हम दो ही हैं, उसको हमेशा मेरी चिंता लगी रहती है। फिर कहा आप आइए ना, थोड़ा सा हमारे साथ चाय पी कर जाइए। तो उन्होंने कहा ठीक है। पत्नी ने दोनों को बड़े प्यार से घर में बुलाया, अंदर आए, वो चुपचाप उनका घर देख रहे थे। साधारण सा घर था, लेकिन बहुत सुरुचि के साथ, बड़ी सुंदरता से हर चीज करीने से रखी गई थी। उन्हें सब देखते उन्होंने बोला यही ये, हम इसी घर, भगवान के घर में रहते हैं, हमारा ये भगवान का घर जो है बस ऐसा ही है, बड़ा सुंदर लगता है, यहाँ बड़ी शांति है। उसने कहा भगवान, ऐसे फिर कई बातें करने लगे। उनका आप अकेले रहते हैं दोनों? बोले हाँ, भगवान के इस घर में सिर्फ हम दोनों ही रहते हैं, हमारे बच्चे बाहर हैं, वो तो बाहर के ही हो गए हैं, आते भी नहीं है, कभी कभी फोन कर लेते हैं, पर हम लोग भगवान के घर में बड़े खुश हैं। उन्होंने कई बार ये बोला कि भगवान के घर, भगवान के घर। उसको बड़ा लग रहा था अजीब सा। उसने कहा आप इसे भगवान का घर कहते हैं? कहते हैं हाँ, लोग सोचते हैं कि हम अपने घर में भगवान को रख लेंगे, लेकिन हम तो भगवान के घर में रहना हमें ज्यादा अच्छा लगता है, भगवान का ही तो घर है। लेखक कहता है कि मुझे वो बात ऐसी छू गई। लोग तो मरने के बाद भगवान के घर जाते हैं, जीते जी कोई भगवान के घर। क्या ये sriaurobindo का योग नहीं है जहाँ भगवान को इस धरती पर ले आना है? कहता है इससे ना बड़ा फायदा है। जब हम कहते हैं हम भगवान के घर में रहते हैं तो हमारी कितनी चीजों पे अपने आप नियंत्रण हो जाता है। कुछ भी करने के पहले हम कहते हैं हम भगवान के घर में हैं।
भगवान के घर में कैसे रहना चाहिए ये बात बार बार हिट करती है। हम बड़े सजग, सतर्क और सचेतन रहते हैं और सच बताऊं बड़ा सुख मिलता है। अकेलापन कभी लगता ही नहीं क्योंकि भगवान हमारे साथ हैं। मुझे भी लगा कि सच में कितना छोटा सा तरीका है, कितना सरल सा व्यवहार है, लेकिन कितना सटीक और कितना प्रभावशाली। तो हम सब भगवान के घर में रहें, इस पूरी दुनिया को भगवान का ही घर कहें, भगवान के साथ रहेंगे। बस आज यहीं खत्म कर रही हूँ, चालू भैया यहीं समाप्त करती हूँ।